रूप है। देखो वो हमारे लिए भगवान का रूप है। अभी उनको हम बिल्कुल भी नहीं, वो जैसे हमारे बच्चे हैं वैसे वो, जैसे वो हैदर भाई के बच्चे हैं वैसे ही हमारे बच्चे हैं। जब हमें तकलीफ हो रही है उन बच्चों को देख के, इसीलिए हम उन बच्चों के लिए आवाज उठा रहे हैं। लेकिन इसकी जैसी माँ तो कभी किसी को ऐसी
दोस्तों, Ghulam Haider को लेकर एक काफ़ी बड़ा अपडेट जो है वो सामने निकल कर आ चुका है। जैसा कि दोस्तों अभी आपने वीडियो के शुरू में देखा, चांदनी सिस्टर का ये वीडियो अभी इस समय काफ़ी ज़्यादा देखा जा रहा है, क्योंकि वहाँ पर उनका एक मैम का इंटरव्यू आया था। उन्होंने seema haidar के बारे में काफ़ी बड़ा अपडेट दिया है। उन्होंने seema haidar के बारे में क्या-क्या बताया है आपको आज की इस वीडियो के माध्यम से जानने को मिलेगा। लेकिन आज की इस वीडियो को देखने के बाद ये तो कंफर्म हो चुका है, seema haidar जो है वो पाकिस्तान में जाएगी और उसका जो बच्चों का यहाँ पर अभी वो बताती है कि उनका जो उनको नागरिकता मिल चुकी है, लेकिन उसको तो नागरिकता अभी भी यहाँ पर नहीं मिल पाई है। हिंदुस्तान में रहने के लिए seema haidar को तकरीबन सात साल रहना पड़ेगा, इसके बाद में ही उसको नागरिकता मिलेगी, ऐसा हिंदुस्तान का रूल और नियम है। लेकिन उसके साथ-साथ seema haidar ने यह भी बताया है कि seema haidar पाकिस्तान में नहीं जाएगी, चाहे कुछ भी हो जाए। अब देखना यह है कि आगे क्या होता है। लेकिन आज के इस वीडियो के माध्यम से आपको seema haidar के बारे में बहुत ही खास अपडेट जानने को मिलेगी, जो कि आज का इस वीडियो को देखने के बाद आप लोगों को कंफर्म हो जाएगा कि seema haidar जो है हिंदुस्तान में, हिंदुस्तान से पाकिस्तान में जाएगी या फिर नहीं जाएगी। तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है आज के इस वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखें।
नहीं है, बच्चे क्या खा रहे हैं कोई पता ही नहीं है, बच्चे पड़ोस के घर में लेटे हुए, कोई इसको मतलब है ही नहीं। ये माँ कहलाने के लायक ही नहीं है, माँ के नाम पे धब्बा है इस औरत को। मैं तो कह रही हूँ जो भी ऐसी औरतें हैं उनको भगवान बच्चे ना दे, ऐसी औरतों को बच्चे दे जो बच्चों के लिए तड़पते हैं। उन बच्चों, उन, उन महिलाओं के घर में बच्चे पैदा करें और अच्छे बच्चे पैदा करें। इसकी तरह इतने सुंदर सुंदर जो बेटियां हैं, इतना सुंदर वो बेटा है, उनकी इसने आइडेंटिटी खराब कर दी, उनकी इसने देह खराब कर दी, उनका दिमाग खराब कर दिया, उनसे जबरदस्ती उनको ये कर करके कि भाई तुम पाकिस्तान मुर्दाबाद का नारा लगाओ, हिंदुस्तान जिंदाबाद का नारा लगाओ, तुम अब ये हनुमान चालीसा पढ़ो, तुम जय भारत, भारत माता की जय बोलो, या जबरदस्ती बुलवाया जाता है बच्चों से। खैर वो बच्चे बोल रहे हैं, वो बच्चे हैं, वो भी हमारे लिए भगवान का रूप है। देखो वो हमारे लिए भगवान का रूप है। अभी उनको हम बिल्कुल भी नहीं, वो जैसे हमारे बच्चे हैं वैसे वो, जैसे वो हैदर भाई के बच्चे हैं वैसे ही हमारे बच्चे हैं। जब हमें तकलीफ हो रही है उन बच्चों को देख के, इसीलिए हम उन बच्चों के लिए आवाज उठा रहे हैं। लेकिन इसकी जैसी माँ तो कभी किसी को ऐसी माँ को बच्चे ना दे जिस माँ ने अपने बच्चों की बेकदरी करनी है, जिसने अपने शारीरिक सुख के लिए, हैदर भाई चार साल नहीं आया, ये हैदर भाई के साथ चार साल नहीं रही तो सारी वह पचास लड़कों के साथ रही, पचास लोगों के साथ रही। क्या इसको इतनी आग लगी पड़ी थी? अगर ला आग लगी पड़ी थी तो हैदर भाई को बुला लेती, हैदर भाई को बोलती कभी वीजा कैंसिल कर, वापस आ जा।
क्यों नहीं बोला इसने?
अच्छा सिस्टर इसने बोला था इसने बोला था कि उम, पाकिस्तान में अ, औरतें बै- औरतें खेतों में काम करती हैं और मर्द बैठ के खाते हैं और हैदर कब सऊदी चला गया मुझे पता तक नहीं चला। आप बताओ नहीं।
नमस्ते सविता, नमस्ते आलिया, कैसी हैं आप? नहीं, हाँ, इसने और सबसे पहले स्टेटमेंट क्या आई थी इसकी जब ये पकड़ी गई थी कि हैदर को मैंने भेजा, मैंने मेरे कान के बेचे, मैंने मैंने कहाँ कहाँ से पैसे इकट्ठे किए, इसको मैंने वहां भेजा, सऊदी भेजा। और उसके बाद इसका एक स्टेटमेंट आता है कुछ टाइम बाद कि मेरे को नहीं पता, ये मेरे को तलाक दे के गांव चला गया था, उसके बाद छह महीने बाद ये वहां से चला गया था, मेरे को नहीं पता ये सऊदी कब गया। फिर इसका स्टेटमेंट आता, तीसरा स्टेटमेंट आता है कि ये तो मेरे को खर्चा देता ही नहीं था, मेरे को क्या पता ये कहाँ है क्या है। अबे बेगैरत औरत, तूने ही बोला है जाके पीछे जरा जाके जो तूने बड़े बड़े चैनलों में जो वो दे रखी है ना, वहां तूने बोला है जिस दिन तक तू यहाँ आई उस महीने, उसके पहले वाले महीने में भी तीन लाख रुपए जब तूने किया था कि हम हज करने जाएंगे, तीन लाख रुपए तेरे अकाउंट में आए, समझी ना। और तू कह रही है कि तेरे को तलाक दे दिया था, तो तेरे को पता है कि वो तलाक दे के नहीं गए थे, तू प्रेग्नेंट थी। और जब तुम लोग इस्लाम धर्म में ये होता है कि औरत प्रेग्नेंट होती है ना, उस दौरान ना तो वो खुला ले सकती है ना आदमी प्रेग्नेंट औरत को तलाक दे सकता है, समझी। अभी तो इतना हम लोगों को पता चल गया है और तू हमें झुटलाएगी। तेरी जैसी बेगैरत और बेशरम औरत मैंने कहीं नहीं देखी, अपने अपने कैरियर में मैंने नहीं देखी यार ऐसी औरत, ऐसी चालाक औरत जो बोलती है कि मैं पांचवी पढ़ी हुई हूँ। पांचवी पढ़ने के बाद तेरे ये वो है तो तू अगर आगे पढ़ती तो पता नहीं तू तो पूरा हिंदुस्तान को और पाकिस्तान को बेच देती। तू तो हिंदुस्तान और तू पाकिस्तान को बेचने, तू तो आई यहाँ पे ये करने आई है क्योंकि तेरा बस वहां पे चला नहीं, तेरे को लगा कि भैया यहाँ पे तो मैं ये सब कर नहीं सकती हूँ। तूने यहाँ पे आके पता नहीं कितने कितने कितनों के साथ में तेरे अभी भी संबंध होंगे, कितनों के साथ में, तभी तो तू पिट रही है। पिट क्यों रही है तू? और तू क्या सोच रही है हमारी हिंदुस्तान की महिलाएं वो अपने घर में उनके हस्बैंड से हमारी लड़ाई नहीं होती है? लेकिन हम हिंदुस्तान की महिलाएं हैं, मर्यादित महिलाएं हैं, हम अपना घर कभी नहीं बिगाड़ती हैं। हस्बैंड वाइफ में हम लोगों की लड़ाई भी होती है तो हम अपने माँ बाप तक आवाज नहीं जाने देते हैं। जब हमारी डोली उठती है तो हमारे माँ बाप बोलते हैं बेटा यहाँ से डोली उठी है, ससुराल से तुम्हारी अर्थी उठेगी, हम तेरे जैसे नहीं है और तेरे जैसे हिंदुस्तान की कोई महिला नहीं है कि अपने पति, हमारे भी हमारे भी सारे लोग फौज में हैं, आउट ऑफ कंट्री में भी रहते हैं, होटेलियर्स हैं, वो भी चार चार सालों में आते हैं। तो हमारे हिंदुस्तान की महिला तो कभी नहीं जाती छोड़ के, कभी नहीं। तेरे पे इतनी आफत आ रखी थी तो तुम उनको भाई को बोल देती कि जो छोड़ के आजा भाई, नौकरी छोड़ के आजा, नहीं चाहिए मेरे को अस्सी नब्बे हजार रुपए नहीं चाहिए। वहां पे अस्सी नब्बे एक लाख तेरे हाथ में आती थी और नचनिया यहाँ पे तो इतना बड़ा परिवार पाल रही है, देख ये औकात है तेरी।
तेरे कर्मों में ये लिखा हुआ था, तूने हैदर भाई की कदर नहीं की ना, यहाँ पे आके तुझे नाच नाच के इन लोगों को पालना पड़ रहा है, जिनको एक वक्त की रोटी नहीं मिलती थी। अभी वो देख, कल तूने केक एक मंगाया, उस केक की तुमने कितनी बेइज्जती की। खाने की चीज है वो, अन्न में आता है वो, उसकी तुमने जो जो दुर्दशा की ना, शर्म आनी चाहिए तुझे। तेरे सारे अकाउंट्स बंद होने वाले हैं, फिर देखती हूँ तो कहाँ से खाती है।
अरे मैं इसका नहीं, इस मैं जब इसका ये कल सेलिब्रेट कर रही थी ना केक वाला, तो मेरे दिमाग में ये बात जरूर गूंज रहा था। मैं पक्का मैं वीडियोस नहीं बनाई, सिर्फ मैं बोली ये तो अब इसकी परी का बर्थडे है, अब तो ये नाचेगी जरूर, अब ये फिर ये दांव छोड़ेगी नहीं और नाचेगी, और सच में उसका वीडियो नाचने वाला आता है। और सरिता सिस्टर जो आप बोल रही है डोली वाला, जो आप बात बोल रही हैं, सीमा ने ये कहा है कि अगर कोई ससुराल अगर आता है तो उसकी डोली आती है और आते जाते तो मेरी अपनी जाएगी।
How sweet of you, thank you so much.
अब
हम दोनों शेरनियां बैठी हुई हैं यहाँ पे, बिल्कुल। <laughs> ये चांदनी हमारी सच में इतनी शेरनी है, इसने हार नहीं मानी, इसके चैनल उड़ा दिए गए लेकिन इस बंदी ने हार नहीं मानी और ये अभी तक हैदर भाई के सपोर्ट में, उन बच्चों के सपोर्ट में खड़ी है। मैं सल्यूट करती हूँ सच में चांदनी के लिए। अगर मैं चांदनी सच में मैं बहुत ज्यादा, मैं इतनी मतलब हार्ड वर्किंग हूँ, पर अगर बाय the way मेरा चैनल उड़ाया जाता ना, तो मैं सच में बोल रही हूँ, मैं दोबारा चैनल खड़ा नहीं करती। जैसा आपने अपना वो नहीं हारा ना, मैं नहीं करती। मैं हाँ दूसरों के चैनल पे जाके मैं जरूर आवाज उठाती, पर मैं बोलती कि भैया बार बार चैनल खत्म हो रहा है तो मैं नहीं, पर आपकी हिम्मत को मैं दाग देती हूँ। सच में ऐसे होने चाहिए हिंदुस्तान की, ऐसी हैं हिंदुस्तान की शेरनियां भगौड़ी, ऐसे हैं। हम तो कितने बार क्या करेगी, तो कितनों के चैनलों को रिपोर्ट करेगी, तो कितने को चैनलों पे कॉपीराइट करेगी। अब तेरे बस की कुछ नहीं है, अब कर ले तो क्या कर लेगी, अब तेरे चैनल ही बंद होने वाले हैं, सोशल मीडिया पे तेरा दिखाई नहीं देगा नामो निशान। सीमा नमस्कार जी, नमस्कार जी।
सीमा ने तो सावनी मिश्रा का भी चैनल स्ट्राइक देके खत्म किया, लेकिन सावनी मिश्रा ने आज सोलह हजार सब्सक्राइब कर लिया। अभी ये क्या करेगी, अब उसको भी खत्म करेगी उसकी और
हाँ, और अभी तो राजवर्धन राजवर्धन परमार जी ने उनको वादा किया है कि आपका जो पहला चैनल है वो भी हम लाके वापस दिलवाएंगे। तो इससे खुशी की बात हमारे लिए क्या हो सकती है।
जी।
राजवर्धन परमार जी ने अब जो स्टेटमेंट दिए है उनसे मैं बहुत खुश हूँ। और सो कॉल्ड।